Subscribe करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।
नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। तब्दीली विद डॉक्टर दानिश के साथ हाजिर हैं। हमारे साथ आज बड़े एक्सक्लूसिव एक गेस्ट हैं, मोहम्मद अली दुरानी साहब, सीनियर सियासतदान हैं। हम उनसे बात करेंगे। साबिक फेडरल सेक्टर मिनिस्टर भी रहे हैं और इस वक्त जो मौजूदा Election है 2024 वो तो हो गया, लेकिन Election Election के दरमियान और अब जो Election के बाद हुकूमत साज़ी और फिर जो मुख्तलिफ़ जगहों पर हम जो मुख्तलिफ़ सियासी जमातों की अप्रोच है उस पर हम बात करेंगे। जी मोहम्मद अली दुरानी साहब, मेरी आवाज़ आपको आ रही है सर?
जी डॉक्टर साहब, आपकी आवाज़ आ रही है।
अच्छा सर, सबसे पहले तो मैं आऊँगा ये आठ फरवरी 2024 का Election जो कि जिसके बारे में कई राय थी कि होगा होगा नहीं होगा, बहरहाल वो हो गया और बड़े पुरअमन तरीके से हो गया। आ, लेकिन जो Election का प्रोसेस है सारा का सारा और उसका रिज़ल्ट है, उसको आप कैसे देखते हैं सर?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, जहाँ तक सारा प्रोसेस Election का हुआ, एक तो खुश आइंद बात है कि हालात जो हैं पुरअमन तरीके पे हो गया और कोई ऐसा जो अंदेशे ज़ाहिर किए जा रहे थे, अल्लाह ताला ने मेहरबानी की और पूरी इंतज़ामी मशीनरी ने बड़ी भरपूर तरीके पे अपनी ज़िम्मेदारी अदा की। Election के बारे में और Election से पहले जो डिफरेंट रवैये थे Election से मुतल्लिक इदारों के और इंतज़ामिया के, और जो उस दौरान डेवलपमेंट्स हुई, तो उसके बारे में तो आप हम पहले भी बात कर चुके हैं कि उसका एक बहुत ही मनफी तास्सुर था और एक Election से पहले Election को मुतनाज़ा बनाने की कोई कोशिश, वो जैसे उर्दू में कहते हैं कोई दकीका फ़रोगुज़ाश्त नहीं किया गया कि Election के बारे में जितने जितने भी मनफी तास्सुर बन सकते थे वो बनाने की कोशिश की गई। लेकिन ये है कि Election वाले दिन बहरहाल वोटिंग हुई और एक गैर मामूली Election इसलिए कहा जा सकता है कि इसके अंदर अवाम ने बिलखसूस बहुत ही जोश व खरोश के साथ और पूरी जिसे कहते हैं ताकत के साथ इसमें शिरकत की और अपनी राय दी। Election वाले दिन जो कुछ हुआ वो इस लिहाज से बहुत नापसंदीदा था कि उस दिन इंटरनेट, टेलीफोन, बाकी तमाम फैसिलिटीज़ जो हैं वो उनसे महरूम किया गया पूरे मुल्क को।
और बहरहाल अब नताइज हमारे सामने हैं और नताइज पे जो एतराज़ात हैं और नताइज का जो डिले होना है उसकी वजह से जो शकूक व शुबहात पैदा हुए हैं और बाज़ जगहों पे यकीनन नताइज के ऊपर एतराज़ात भी हैं। खैर वो अब एक प्रोसेस है जो चलेगा, जिसके नतीजे में उसके बारे में जो भी जो सामने आएगी वो हम देखेंगे।
अच्छा सर, ये बता, ये एक और चीज़ भी देखा कि पाकिस्तान में मौजूद जो बैनुल अक़वामी मुबस्सिरीन हैं जो यहाँ मॉनिटर कर रहे थे, और इवन के पाकिस्तान का एक बहुत ही अहम इदारा होता है फ़ॉफ़िन, जो कि इन इंतखाबात को माजी में भी और मौजूदा इंतखाब को भी उसने काफ़ी फॉलो किया। इसी तरह अमेरिका है, बरतानिया है, यूरोपीय यूनियन है, बैनुल अक़वामी सहाफ़त है, तंजीमी तंजीम हैं, मुबस्सिरीन हैं, दानिश्वर हैं, उन्होंने इस इंतखाब को गैर तसल्ली बख्श करार दिया है और उन्होंने कहा है कि इसमें कई ऐसी चीज़ें हैं जिसकी बुनियाद पर ये इंतखाब साफ़ व शफाफ नज़र नहीं आ रहा है। क्या कहेंगे सर, क्या ये रेगुलर होता है ऐसे हर इंतखाब में ऐसे रिमार्क्स आते हैं या पर्टिकुलरली इस इंतखाब में, क्योंकि आप इत्तलात के भी वज़ीर रह चुके हैं, आपको इस बारे में पता होगा सर।
डॉक्टर साहब, ये जो इंतखाबात हैं इनके बारे में Election से पहले के जितने भी मराहिल थे वो इंतहाई गैर तसल्ली बख्श नहीं बल्कि बहुत ही ब्लेटेंट थे। Election कमीशन की तरफ से जो अमूमी कारकर्दगी रही वो मैं मैं समझता हूँ कि उसके अंदर कोई भी जो कि उम्मीदवारों के साथ सलूक हुआ, उनके ख़ानदानों के साथ हुआ, पार्टी के साथ एक बिलखुसूस और उसके साथ जो उसके इंतखाबी निशान से लेके हर चीज़ से महरूम किया गया, ये सारी इतनी ब्लेटेंट इरेगुलरिटीज़ हैं कि जिसके बारे में आ, मेरा ख्याल नहीं कि कोई भी इसे तसल्ली बख्श कह सकता है। Election वाले दिन वोटिंग के जहाँ तक ताल्लुक़ है, वोटिंग के अमल का, वोटिंग तो वोटिंग के दौरान किसी किस्म की कोई इंटरप्शन वगैरह इस किस्म की वो तो हमने नहीं देखी, लेकिन जो वही मैंने बात कर दी कि उस वक्त जो इंटरनेट और टेलीफोन का बंद होना एक ना नाकाबिले कबूल एक डेवलपमेंट थी जिसके ऊपर हर किसी ने रिएक्ट किया। लेकिन Election के बाद नताइज का डिले होना और वो अमल जो कि हमारे मुल्क में बहरहाल रात नौ, दस, ग्यारह बजे तक जो है हर हर इलाके में मुकम्मल हो जाता है, उसका मुकम्मल ना होना और उसकी अनाउंसमेंट के अंदर एक गैर मामूली ताख़ीर जो कि Election कमीशन की तरफ से हमने देखी, वो इंतहाई गैर तसल्ली बख्श थी। और उसके बारे में पिछली दफ़ा भी ये शिकायत यकीनी तौर पे आई थी अठारह में, लेकिन इस वक्त जो है इस दफ़ा तो ये ये शिकायत जो है ये इंतहाई वो है। लेकिन इसका एक पहलू ये है कि जो फॉर्म मिलता है, जो रिज़ल्ट्स मिलते हैं, वो इस दफ़ा दिए गए लोगों को, लेकिन जो नतीजे अनाउंस हुए हैं उसके ऊपर लोग एतराज़ कर रहे हैं कि उनके पास मौजूद है। और हमने भी अपने इलाकों में देखा है कि जहाँ बिल्कुल वोट पड़ रहे थे, वोट के बारे में हमें पता है किसी कैंडिडेट की क्या हैसियत थी, क्या औकात थी, तो बाद नताइज ऐसे ज़रूर आए हैं कि जो कैंडिडेट की हैसियत और उनके जो मुरव्वजा पॉपुलैरिटी थी उससे रिज़ल्ट आखिरी अनाउंसमेंट से पहले उसमें एक तब्दीली महसूस हुई और वो उसके ऊपर जो है सब लोग अदालतों में भी चले गए हैं और वो हमारे सामने है, उसके जो भी नताइज आ रहे हैं।
अच्छा सर, ट्रेंड जो था आ, आ, माजी माजी के
और एट the सेम टाइम ये जो
माजी के इलेक्शंस में हम देखते हैं कि Election के रिज़ल्ट आने शुरू होते हैं छः बजे, जो गैर सरकारी वो Election के रिज़ल्ट्स होते हैं वो तकरीबन कोई ग्यारह बजे तक जो Election का ट्रेंड नज़र आता है वही आखिरी तक जाता है। लेकिन इस दफ़ा सर हम आ, अपना ट्रांसमिशन भी कर रहे थे, हमने देखा कि एक ट्रेंड था Election का ग्यारह बारह ग्यारह बजे नहीं सर, रात के तीन बजे तक हमने देखा कि आज़ाद उम्मीदवार जो हैं वो स्वीप कर रहे हैं हर जगह, और उनका उनके मुकाबिल में कोई सियासी जमात के लोग अगर लड़ रहे हैं तो उनके दरमियान बहुत बड़ा मार्जिन, और आज़ाद उम्मीदवार और कहीं सियासी जमात जीत रही थी उनके दरमियान कम मार्जिन था। लेकिन सर चार बजे के बाद जब Election कमीशन में बहुत ज़्यादा डिले हुए रिजल्ट्स, तो फिर हमने देखा पाँच बजे के बाद रिजल्ट टोटल चेंज हो गए। वो उम्मीदवार जो बड़े बड़े उम्मीदवार थे सियासी, वो जो हार रहे थे बड़े मार्जिन से, वो जीतने लगे और आज़ाद उम्मीदवार हारने लगे।
डॉक्टर साहब बिल्कुल आपने, मेरा ख्याल है कि जो आपकी ये स्टेटमेंट है इसको कोई भी चैलेंज नहीं कर सकता, क्योंकि जब तक नत, असल में आप देखें इसमें इंटरेस्टिंग चीज़ है कि नताइज आने के दो ज़राए थे। एक वो अब हमारा इस वक्त आपको पता है कि जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और मीडिया का जो नेटवर्क है मुल्क के अंदर, वो किसी सूरत में भी किसी हुकूमती नेटवर्क से कमज़ोर नेटवर्क नहीं है, बल्कि वो काउंटर भी करता है। मतलब अगर दस चैनल हैं तो हर चैनल अपने सोर्सेज से इकट्ठे कर रहा था रिज़ल्ट्स को, और उन सब की बुनियाद एक अदा जो जो Election कमीशन की मुकामी तंजीम और काउंटिंग के जो Election पोलिंग स्टेशन थे उनसे निकले हुए फॉर्म्स थे। अच्छा, उसकी बुनियाद पे ऊपर जो भी रिज़ल्ट्स आ रहे थे वो गैर सरकारी नताइज थे, लेकिन वो बेस्ड ऑन ग्राउंड रियलिटी थे। लेकिन जो ही हमने देखा कि सरकारी Election कमीशन के नताइज आना शुरू हुए तीन पाँच बजे के बाद या तीन बजे के बाद, तो फिर एकदम से उसमें एक अप से पहले हुआ कि नताइज आते आते जो थे वो Election कमीशन की तरफ से तो आ ही नहीं रहे थे, मज़ीद स्लो हो गए, और स्लो होने के बाद ये हुआ कि मुकम्मल तौर पे वो उल्टे और सीधे होने शुरू हो गए। बाज़ जगहों पे नहीं हुए, बाज़ जगह पे होने शुरू हो गए और जहाँ हुए वो बड़ा क्लियरली महसूस हुआ कि वहाँ पे मतलब एक कैंडिडेट जीत रहा है और फिर एकदम से वो रिवर्स लगती है तो उसके कई हज़ार वोटों की जो है वो फ़र्क आ जाता है। तो ये तो बहुत ही ब्लेटेंट किस्म का इंटरप्शन हुई है इलेक्टोरल प्रोसेस में, जो कि रात के एक ऐसे वक्त पे शुरू हुई कि जब उससे पहले नताइज रोक दिए गए और फिर आए तो फिर वो एक किस्म के मतलब मुतनाज़ा नताइज हैं और अब वो चैलेंज भी हो रहे हैं और होंगे।
अच्छा सर,
हमने पर्सनली भी लोगों से बातचीत हो रही है तो वो मतलब
अच्छा सर ये बताएं कि Election कमीशन जो डिपेंड करता है वो जो आरओ फॉर्म 45 भेजता है उसी पे डिपेंड करता है ना। चीफ Election कमीशन या Election कमीशन खुद तो ग्राउंड में नहीं होता है, तो वो डिपेंड करता है कि जो फॉर्म 45 है जो वो भेजता है Election कमीशन को, उसी पे Election कमीशन आगे जाता है। अब मैं सिर्फ एक सियासी जमात का इस वक्त कोट करता हूँ, वो है पीटीआई। वो उनके जो साबिक यानी चेयरमैन थे जिनको नामजद किया गया था, फिर हट गए वो जनाब गौहर खान साहब, उन्होंने क्लेम किया आज टीवी पे कि हमारे पास जो फॉर्म 45 है, इसी तरह उम्मीदवार भी ये कह रहे हैं जो कोर्टों में गए हैं कि जिसके ऊपर Election डिपेंड करता है वो है फॉर्म 45, और उनके पास तकरीब जो फॉर्म 45 है उसके लिहाज से वो कहते हैं तकरीबन 170 प्लस नेशनल असेंबली की सीटें पूरे पाकिस्तान से हमने जीती हैं। इस पर आप क्या कहेंगे सर?
डॉक्टर साहब इसमें तो देखें, मैं तो ये बता सकता हूँ कि मेरे जो जहाँ मैं इस वक्त हूँ लाहौर में, वहाँ पे जो कैंडिडेट थे उनके पास वो कह रहे हैं कि हमारे पास सारे फॉर्म 45 मौजूद हैं। हत्ता कि जो बहावलपुर से मुझे रिपोर्ट मिली है उसमें भी फॉर्म 45 सबके पास मौजूद हैं। अगर इसमें ये एंगल देखें तो ये एंगल इंटरेस्टिंग है कि फील्ड के अंदर मौजूद Election कमीशन के अमले ने अवाम की दबाव की वजह से या अपनी ज़िम्मेदारी की वजह से उन्होंने वो तमाम फॉर्म्स जो हैं जिनका गौहर साहब ने ज़िक्र किया है वो दिए हैं उम्मीदवारों के नुमाइंदों को, और वो उनके पास मौजूद हैं, वो दिखा रहे हैं, उन्होंने व्हाट्सएप शेयर किए हुए हैं कि उन तमाम को जब इकट्ठा किया जाता है तो वो जीत रहे हैं, जबकि रिज़ल्ट जो Election कमीशन ने अनाउंस किया उसमें वो हार गए हैं।
यस,
मैं समझता हूँ कि ये एक ऐसी डिस्क्रिपेंसी है जो कि मतलब डे लाइट रॉबरी कहा जाता है ऐसी चीज़ को कि आपके पास एक तरफ तो सारे फॉर्म्स की शक्ल में रिज़ल्ट मौजूद है, दूसरी तरफ जो अनाउंसमेंट हो रही है उसमें आप धुस मार रहे हैं और आप किसी और को अनाउंस कर रहे हैं। तो ये this is sad. और देखें ये डॉक्टर साहब, ये जो इलेक्शंस जिसमें से हम गुज़रे हैं इसके अंदर आप जब रिज़ल्ट का तहकीक करेंगे तो इसमें एक तो जो औरत औरतों की पोलिंग थी और औरतों की पार्टिसिपेशन थी ख़वातीन की, वो इतनी भरपूर थी कि शायद कभी पाकिस्तान की तारीख में रही हो इस।
नौजवानों की भी सर, नौजवानों की सर, पहली दफ़ा मैंने देखा है नौजवानों की सर बहुत बड़ी तादाद में।
हाँ, मैं अगली तरफ आ रहा हूँ। हाँ देखें, हाँ, और सर इसमें एक मैं ये स्पेसिफिकली नौजवानों की जो बात है वो तो एक बहुत ऐसी बात है जो बहुत डिस्कस भी हुई है, लेकिन जो चीज़ डिस्कस नहीं हुई वो ख़वातीन के वोट की मामलात है कि इस दफ़ा आप जब तहकीक करेंगे अपने नुमाइंदों के ज़रिए कि पोलिंग स्टेशन जो ख़वातीन के थे उसमें वोटिंग रेशो क्या रही और मर्दों में क्या रही, तो इसलिए इस वक्त जबकि इस मुल्क की 50 परसेंट पॉपुलेशन ने मुकम्मल यकसुई के साथ जो है वो अपना वोट डाला है और और कन्विक्शन के साथ और अपनी मर्ज़ी के मुताबिक वोट डाला है।
हाँ
जब कौम मर्ज़ी के मुताबिक पार्टिसिपेट कर दी और बिलखसूस जब माएँ बहनें किसी इशू के ऊपर खड़ी हो जाएं और नौजवान जब किसी इशू पे खड़े हो जाएं तो कोई भी दानिशमंद जो इंतज़ामिया होती है वो उनके मुकाबले में इस किस्म के इकदामात नहीं करती जिसके नतीजे में कि आप अपनी मुल्क की मतलब 50 परसेंट पॉपुलेशन को नाराज़ कर रहे हैं, अपने 60 परसेंट नौजवानों को नाराज़ कर रहे हैं। उन्होंने एक अच्छा काम किया है, उन्होंने Election के अंदर अपनी ज़िम्मे जिसको भी वोट दिया है उनकी मर्ज़ी, लेकिन उसके बावजूद अगर आप उनके एतमाद को ठेस पहुँचा रहे हैं तो ये अफसोसनाक बात होगी बहुत।
अच्छा, ये बताएं सर कि हमने देखा कि कल आज़ाद उम्मीदवारों को जब हम लिस्ट में देख रहे थे वो सत्तर अस्सी पे पहुँचे हुए थे और सबको पता है कि इसमें ज़्यादातर तादाद पीटीआई के उम्मीदवार थे जिनका इंतखाबी निशान नहीं था लेकिन वो जीते थे। और दूसरी तरफ हमने देखा कि पीएमएलएन के कोई फिफ्टी फिफ्टी फाइव सीटें हो गई थी। उस पर मियाँ नवाज शरीफ साहब ने जो कल स्पीच किया उसको मुख्तलिफ़ सियासी जमातों, ख़ासतौर पर पीपल्स पार्टी है, पीटीआई है या दूसरे जो दानिश्वर हैं, तजज़िया निगार हैं, उन्होंने बड़ा सवालिया निशान बनाया कि एक ऐसी जमात जो 265 नेशनल असम्बली की सीट अभी है उसमें 50 सिर्फ हासिल की है, उनसे ज़्यादा पीटीआई आज़ाद उम्मीदवार ने हासिल कर ली थी। तो उनकी जो स्पीच थी उसे कहा गया कि वो एक वज़ीर आज़म की स्पीच लग रही थी। आप समझते हैं कि ये उनको करना चाहिए था या उनकी बहुत बड़ी सियासी गलती है जो एक गलती उन्होंने अखबारात में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ छाप कर दे दी थी, उसी तरह की गलती है जो मुशीरों ने करवाई?
मैं तो ये समझता हूँ कि जी जिस दिन से वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाए हैं एयरपोर्ट से अंगूठा लगा के जो उन्होंने सिलसिला शुरू किया है अपने आप को वज़ीर आज़म डिक्लेयर करने का, और उनकी पूरी कैंपेन जो थी वो चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनने की थी। वो ये तासुर देते रहे कि जी वो Election लड़ने के लिए नहीं आए बल्कि वो सिलेक्ट होके आए हैं, और वो सिलेक्ट होके भी सिर्फ नहीं आए, मेंबर बन मेंबर पार्लियामेंट बन के नहीं आए, बल्कि वो वज़ीर आज़म बन के पाकिस्तान पे उन्होंने कदम रखा है। और फिर यह है कि जिस तरह वो अपनी माजी के बारे में जो वो बयान देते हैं, वो माशाअल्लाह वो एक बहुत ही सीनियर और काबिल एहतराम तीन दफ़ा वज़ीर आज़म रहने वाली शख्सियत हैं। वो चीज़ उनके साथ कंपेटेबल नहीं है। और वो जो जो अखबारात में इश्तिहार लगा जिसके ऊपर इश्तिहार लिखा भी नहीं हुआ था, मैं तो समझता हूँ कि वो हमारे पूरे मुल्क के मीडिया के लिए ख़ुद एक तारीख़ी तौर पे एक कलंक का टीका है उनके अपने माथे के ऊपर। और फिर उसके बाद जो कल का जो मामला है और जितनी जो कुछ सूरत हाल चल रही थी कि आपने किसी के पाँव बांध दिए, किसी की टांग बांध दी, किसी की मतलब कील ठोक दिए किसी के घुटनों में, और उसके बाद सारे सिस्टम को बांधने के बाद आपने Election लड़ा और Election में फिर भी आप वो मतलूबा अक्सरियत हासिल नहीं कर सके जिसके बारे में आपने वोट डालते हुए कहा कि जी अगर मुझे ना मिली तो ये होगा। तो उसके बाद आके ये तकरीर करना, और तकरीर में बहरहाल एक चीज़ तो आपने भी देखी होगी, उसके अल्फाज तो वज़ीर आज़म वाले हों लेकिन उनका चेहरा हारे हुए शख्स का था।
अच्छा सर, ये बताएं कि इस इलेक्शंस में नौजवानों ने और जिस तरह ख़वातीन ने वोट डाला है और तकरीबन कहते हैं अठारह से छत्तीस फ़ीसद लोग जो हैं, नौजवान जो हैं वो तकरीबन छियालीस फ़ीसद थे और बड़ी तादाद में वोट डाला। अच्छा, हम देखते हैं रात पाँच बजे तक तो बड़े अहम तरीन रिवायती सियासतदान जो चालीस चालीस तीस तीस साल से बैठे हुए थे उनका वो हार रहे थे। मैं पाँच बजे की इस वक्त पोजीशन बता रहा हूँ। और उसके बाद बदला भी है तो कई रिवायती सियासतदान जो हैं वो फारिग हो गए इस Election में। तो अगर पाँच बजे वाला Election यानी जो रिज़ल्ट था वही कंटिन्यू होता तो बहुत बड़ी तादाद में रिवायती सियासतदानों का ख़ात्मा हुआ। इसको आप कैसे दे, देखते हैं सर?
देखिए, मैं तो डॉक्टर साहब जो जीत भी गए हैं बेचारे, मैं तो आपको ये बता दूं, मैं बहुत ही इस वक्त मैं जो आप जिस पोजीशन में हूँ उस पोजीशन में मैं किसी के साथ किसी की फेवर या किसी के मुखालिफ तो हूँ नहीं। मैं तो अब प्रो पब्लिक एक पॉलिटिक्स करता हूँ और हक सियासी बात कर देता हूँ। मैं तजज़िए के बजाय मैं सियासी एंगल से अपनी गुफ्तगू रखता हूँ। मैं आपको ये बताऊँ कि ये जो पाकिस्तान की मौरूसी सियासत थी।
हाँ, अब कल भी जब मियाँ साहब तकरीर कर रहे थे तो वो जिस छज्जे पे खड़े हुए थे वो उनका फैमिली का एक प्लेटफॉर्म था जिसके ऊपर सारा ख़ानदान माशाअल्लाह मौजूद था। मतलब ये है कि पाकिस्तान की सियासत ने, पाकिस्तान के अवाम ने इस वक्त जो है मौरूसी सियासत के इन पुराने किरदारों को जो है मुझे लगता है कि मुकम्मल तौर पे नौजवानों ने रिजेक्ट कर दिया है। और ये जितनी इन्होंने अवाम की तौहीन की है उतना ही उन्होंने रिएक्ट किया है। इन्होंने जितना अपने आप को उनका हुक्मरान Election से पहले साबित किया है उतना ही उन्होंने इनको निगेट किया है। आज अगर ये इंतज़ामिया के ज़ोर के ऊपर, पुलिस के ज़ोर के ऊपर और दीगर जो इंतज़ामात हैं उनके ज़ोर के ऊपर अगर ये कुछ नताइज निकालने में कामयाब भी हो गए हैं, लेकिन ये this is written on the wall कि इनका फ्यूचर नहीं है। आप इनकी शक्लें बता रही हैं कि ये अवाम के हाथों हार चुके हैं और इनका हर हर जो एक्शन है वो बता रहा है कि ये हारे हुए हारे हुए ख़ानदान है, हारे हुए शक्लें हैं, हारे हुए सियासतदान हैं, बल्कि हकीकत में कहा जाए तो हारे हुए जवारी हैं।
हम्म, बड़ी बात।
तो इस लिहाज से अगर आप के पी के और और पंजाब की, पख्तूनख्वा और पंजाब के अवाम का रवैया देखें तो आपको ये महसूस होगा कि इन दोनों सूबों के अवाम ने रवायती सियासत, रवायती सियासतदानों और इशारों को देखने से भी इनकार कर दिए और रिजेक्ट करते हुए उन्होंने साबित किया है कि ये इंतखाब जो था ये अवाम और इलेक्टेबल्स का बाहमी मुकाबला था जिसमें उन्होंने इलेक्टेबल्स को रिजेक्ट कर दिया।
रवायती सियासतदानों को रिजेक्ट किया और आप ये कहते हैं कि अगर आप किसी तरह जीत भी गए तो मुस्तकबिल आपका नज़र नहीं आ रहा है, ये क्योंकि नौजवान वोटर्स जो है वो आपको कबूल करने को तैयार नहीं।
आप हार चुके हैं। देखें, ये हारे हुए उम्मीदवार हैं, ये हारे हुए इंसान हैं, ये हारे हुए सियासतदान हैं, क्योंकि इनके अवाम इनके ख़िलाफ़ उन्होंने वोट नहीं डाला, वो इनके ख़िलाफ़ निकल आए हैं।
हार।
इन्होंने उनके वो जिसको अपनी पहचान बनाना चाहते थे, इन्होंने उनसे नाम छीन लिया, उनका निशान छीन लिए, उनके ख़िलाफ़ पुलिस लगा दी, उनके घरों को तोड़ा, उनके घर के लोगों की तजलील की। उसके बावजूद वो सब खड़े हो गए। ये तो अब मैं साउथ से ताल्लुक़ रखता हूँ, साउथ ऑफ पंजाब से। हमारे इलाके ने तो कभी थानेदार के ख़िलाफ़ खड़े होने का फ़ैसला ही नहीं किया। अब तो वो हुक्मरानों के ख़िलाफ़ खड़े हो गए हैं, वो वडेरों के ख़िलाफ़ खड़े हो गए हैं। इसी तरह पूरा के पी के में तो ये अगर ये कुछ ना करते, इन नताइज को तस्लीम ना किया जाता जो वहाँ के अवाम ने दिया था, तो वहाँ तो बगावत हो जाती। लेकिन जो पंजाब के अंदर जो कुछ इन्होंने किया है, अगर पंजाब में भी के पी के की तरह डिस्टॉर्शन डे वन से ना की जाती तो मैं आपको ये बताऊं कि पंजाब के आज़ाद उम्मीदवारों की तादाद सरहद से भी ज़्यादा होती।
जी, हमारी गुफ्तगू जारी है नाज़रीन, एक छोटा सा ब्रेक लेंगे फिर वापस आते हैं।
Welcome back नाज़रीन। मुझे ये बताएं थोड़ा सा इस पे तवज्जो, वो दो बातों पे ज़रा क्वेश्चन करें, फिर मैं हुकूमत साजी पे आता हूँ। एक तो ये है कि मजहबी सियासी जमातों को पजीराई नहीं मिली सर, चाहे वो जमात इस्लामी हो, जे यू आई हो या तहरीक लब्बैक हो, इन लोगों के सर बड़े बड़े स्ट्रॉन्ग फुट है सर सियासत में भी, और इनका हम स्ट्रीट पावर भी देखते हैं। एक तो मुख्तसर इस पे बताइए। दूसरा हमने देखा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़ी प्लेजेंट रही, उसने अपना जो गेम खेला था उसमें उसे कामयाबी मिली और सिंध से या दूसरी जगहों से एक अक्सरियत सीट उन्होंने निकाल ली नेशनल असम्बली की जो उनकी बनती थी।
देखें जनाब, जहाँ तक सवाल है मजहबी जमातों का और मजहबी उनका, देखें इस वक्त जो Social Media की डेवलपमेंट है, उस डेवलपमेंट के बाद जो जो सारी सिचुएशन बनी है उसमें अवाम ने बहुत सेंसिटिविटी के साथ Election में हिस्सा लिया। ये जो इलेक्शंस थे हकीकत में ये रवायत और रवायत पे खड़े हुए अफराद के मुकाबले में अवाम का रिएक्शन था।
हम्म।
अवाम ने अपने, पहले ये होता था माजी में, मैं थोड़ा सा अगर बताऊं कि माजी के इलेक्शंस की रवायत ये थी कि जिस फ़र्द के बारे में या जिस पार्टी के बारे में ये तासुर बन जाता था कि ये अगली दफ़ा हुकूमत बनाएगी, चूँकि पिछली दफ़ा इसकी हुकूमत ख़त्म हुई है तो अगली दफ़ा इसकी आएगी, तो सारे इलेक्टेबल्स उस पार्टी में चले जाते थे और उस पार्टी को जेनुअन एक वोट की सपोर्ट आवाम की मिल जाती थी। और जिसके बारे में जो ये कहता था ਸਾਡੀ ਗੱਲ हो गई है, तो वो वाकई अपनी ਗੱਲ बना के आगे निकल जाता था। इस दफ़ा अवाम ने अवेयरनेस की वजह से, अवाम ने एक एक शऊरी तौर पर एक तो रिएक्ट किया है इस बात को कि ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ, ਹੁਣ ਸਾਡਾ वोट होएगा। मतलब ये तासुर के जी हमारी बात हो गई है इसलिए हम जीत जाएंगे और वोट आप देना दें, हमने तो जीत ही जाना है। तो अवाम ने कहा जी हम वोट भी देंगे और तुम्हें हराएंगे भी, और उन्होंने हरा दिया, बल्कि उन्होंने इनकी किस्मतों को हरवा दिया। और जो इसी तरह के जो छोटे ग्रुप्स थे, जो रिलीजियस ग्रुप्स थे, जो उनके अगर सारी कैंपेन को जो मैंने ऑब्जर्व किया, वो ना ना इधर थे ना उधर थे, ना वो इसके साथ थे ना उसके साथ थे, उन्होंने साइड नहीं ली, वो एक दरमियानी ट्रैक बनाया। तो उनके साथ फिर अवाम ने इस वक्त उनके लिए कोई अपनी किसी किस्म की तवज्जो का अपने वोट को ज़ाया नहीं किया। उन्होंने कहा जी हमने अपना वोट ज़ाया नहीं करना, हम उसके ख़िलाफ़ डालेंगे जो पुराने निज़ाम के साथ खड़ा हुआ है।
ओ बड़ी बात, बड़ी बात।
मतलब ये निज़ाम, ये जो ये जो आज का इस दफ़ा का वोट था, ये रवायत चलती हुई रवायात के ख़िलाफ़ रवायात शिकन वोट था। मुझे तो परसों जब मैं पीछे फिर रहा था दोनों सूबों में, मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मैं पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में नहीं फिर रहा, ईस्ट पाकिस्तान में फिर रहा हूँ।
हम्म।
मतलब वहाँ का जो जो मशरकी पाकिस्तान जब हमारे साथ था तो वहाँ के अवाम का जो रवैया होता था, हम तो बहुत छोटे थे, मुझे ये महसूस हुआ कि यहाँ के अवाम जो है अब उतने ही जिसे कहते हैं कुव्वत के साथ रिएक्ट कर रहे हैं जितनी कुव्वत के साथ कभी कराची के लोग किया करते थे या ईस्ट पाकिस्तान के लोग।
ठीक। पीटीआई अभी भी आज़ाद हैसियत से इस वक्त आगे है। हालांकि टीवी पे जो दिखाया जा रहा है वो उनकी तकरीबन 100, 102, 5 सीटें हैं और पीएमएलएन की 71 है और पीपल्स पार्टी की तकरीबन 50 प्लस है। तो क्या आ, ये लोग तो आ, अपनी हुकूमत साजी की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सदर पाकिस्तान जिनका इख्तियार होता है पार्लियामेंट में जो अक्सरियती पार्टी होती है उसको बुलाने की, तो पीटीआई की अभी एग्जिस्ट तो करती है एक, और कुछ लॉयर का ये कहना है कि पीटी तीन दिन के अंदर जो आज़ाद उम्मीदवारों को ज्वाइन करना है तो पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवार पीटीआई में चले जाएंगे, जो ऑलरेडी सियासी जमात एग्जिस्ट करती है, इंतखाबी निशान हो या ना हो। लेकिन उनके जब कायद से पूछा गया, यानी उनके जो उस वक्त चेयरमैन है साबिक, तो उन्होंने कहा कि अगर हमें Election कमीशन ने आइनी तौर पर ऐसा नहीं करने दिया तो हम किसी छोटी जमात में ज़म हो जाएंगे और पार्लियामेंट में अपनी अक्सरियत शो करेंगे। तो दो सवाल है, इसको आप कैसे देखते हैं, और फिर क्या पार्लियामेंट में सदर पाकिस्तान जो हमेशा अक्सरियती जमात को आ, कॉल देता है तो वो पीटीआई को देगा या पीएमएलएन के साथ जो इत्तेहादी हो जाएंगे?
देखिए, प्रेसिडेंट का जहाँ तक ताल्लुक है डॉक्टर साहब, प्रेसिडेंट के तो हाथ बंधे होते हैं कानून के तहत और जो जो उस वक़्त जो असूली ज़ाब्ते होते हैं उनमें पाबंद होता है, या वो उसके मुताबिक चलता है या उसको हटना पड़ता है अपनी ओहदे से। अब जहाँ तक सवाल है पीटीआई के केस का जो आपने इस वक्त बताया, मैं समझता हूँ कि पीटीआई की जो इस वक्त की सिचुएशन है वो ये है कि उनको Election कमीशन ने जो है उनसे उनका इंतखाबी निशान और पहचान और उनके उम्मीदवारों से जो अपने अपने नाम पे Election लड़ने के ऊपर एक पाबंदी लगा दी है, जिसको कि अदालत ने सेकंड भी किया हुआ है, आला अदलिया ने सेकंड किया हुआ है। मैं आज के हालात को देखते हुए और खैबर पख्तूनख्वा के जो सिचुएशन है उसको देखते हुए और अवाम के वोटों वोटर्स की जो इमोशंस हैं उनको देखते हुए मैं इंतहाई इंतहाई आजिज़ाना तौर पे और दस्तबस्ता जो है मैं अदालत से और और Election कमीशन से दरख़्वास्त करूँगा, आला अदालत से भी ये दरख़्वास्त करूँगा कि ऐसे मौक़ों पे अदालतें जो हैं वो।
नमक पाशी नहीं कर सकती, वो लोगों के ज़ख्मों के ऊपर जो है वो मिर्चें नहीं डाल सकती, नमक नहीं डाल सकती। इस वक्त उन्हें चाहिए कि अवाम के सेंटिमेंट को रास्ता दें और आईनी रास्ता दें, कानूनी रास्ता दें। हमें इस वक्त हमारी तारीख़ में किसी नए जस्टिस मुनीर की गुंजाइश नहीं है। हमें इस वक्त जो है एक ऐसा अदालती रवैया चाहिए जिसके ज़रिए में ये साबित हो कि अदालत इंसाफ कर ही नहीं रही, बल्कि नज़र भी आना चाहिए कि इंसाफ हो रहा है। ऐसा इंसाफ जो कि किसी टेक्निकल ग्राउंड्स पे ज़ाहिरन किया गया हो, जो आपको ख़ुद इत्मीनान दे रहा हो कि जी आपने किसी कानून के तहत उसके लिए किया है। Election कमीशन का काम तो मेरे ख़्याल में तो उन तमाम पार्टीज़ को जो मौजूद हैं और जिनको अवाम वोट दे रहे हैं उनको फैसिलिटेट करने का है, उनसे उनकी पहचान छीनने का तो नहीं है कि एक दरख्वास्त लेके फ़र्ज़ी जो है आप किसी पार्टी को गायब कर दें और किसी पार्टी को हाजिर कर दें। तो इस लिहाज से ये तो एक तरफ इंतज़ामिया इस वक्त जो हुकूमत है और अदालतों का ये ये कोशिश होनी चाहिए कि वो अवाम को मज़ीद उस पर ना कॉर्नर ना करें, उनको मज़ीद तज़लील ना करें। जितनी तज़लील होनी थी हो गई, लोगों ने बर्दाश्त भी किया, लोगों ने उस पर क्रिप भी किया, रिएक्ट नहीं किया, कानून हाथ में नहीं लिया और लेना भी नहीं चाहिए। अब जो है अब हुकूमत और इदारे कानून को हाथ में ना लें, जितना ले लिया ले लिया, अब अवाम की राय के सामने सरनगू करें। अब ये ना होना कि आप ये कहें कि अच्छा जी अब आज़ाद आए हैं तो अब हम आज़ादों को भी तो नहीं देंगे, जो इनके बाद नंबर टू है उनको दे देंगे, जैसे पैसेबाजी में तारीख में एक दफ़ा हो भी चुका है। तो ऐसी सूरत हाल में मैं समझता हूँ कि अवाम के जज्बात को जमहूरी अमल के नतीजे में रास्ता दिया जाए और बाकी पीटीआई के पास उन्होंने जो भी प्लानिंग्स की हुई हैं किसी और पार्टी में जाने की, देखें ज़िंदा तो रहना है आवाम के वोट ने। और मैं आपको रिकॉर्ड पे हूँ, मैंने हमेशा यही कहा है कि किसी पार्टी को आ, ना किसी कानून के ज़रिए बैन किया जा सकता है और ना किसी इंतज़ामी ऑर्डर के ज़रिए बैन कर सकता है और ना कोई Election में बैठा हुआ कोई शेर जो है या कोई इन कोई ताकतवर इंसान जो है वो अवाम की राय के मुकाबले में किसी पार्टी को के नाम को फाड़ के रद्दी की टोकरी में फेंक सकता है। ये अवाम का काम होता है।
सर ये ठीक
लिहाजा अवाम की राय के सामने सरनगू होना
हो होना चाहिए। अच्छा सर, ये बताएं कि जहां ये पीटीआई आज़ाद उम्मीदवार अब ये फैसले करने जा रही है, देखते हैं क्या होता है, आया किसी सियासी जमात का हिस्सा बनते हैं छोटी, या फिर वो पीटीआई में जा सकते हैं कानूनी तौर पर तो कोई रुकावट नहीं है, आइन खामोश है।
जनाब।
अब जो मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ सर कि इस वक्त तो जोड़ तोड़ शुरू हो गया है और माजी भी आपको पता है सर, बड़े बड़े खिलाड़ी इस वक्त आ गए हैं आज़ाद अरकान को, लेकिन थोड़ा सा कदरे मुख्तलिफ है माजी के आज़ाद अरकान से, क्योंकि ये आज़ाद अरकान एक सियासी जमात के हैं और बड़े क्राइसिस को देखते हुए आए हैं, बड़ी तकलीफ़ को, बड़ी धमकियों को, बड़ी थ्रेट्स को, बड़ी मुश्किलात को। क्या आप समझते हैं कि इन्हें तोड़ा जा सकता है, ख़ासतौर पर पीटीआई के आज़ाद अरकान को?
देखें, पीटीआई के जहाँ तक आज़ाद अरकान का ताल्लुक़ है, मैं आपको ये बता दूं कि वो किसी भी इलाके से क्यों ना ताल्लुक़ रखते हों, उनके टूटने में इस वक्त उनको तोड़ने का मतलब ये है और उनके टूटने का मतलब ये है कि वो अपने सियासी मुस्तकबिल को मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर लें। और ये बात मैंने मियाँ साहब से भी दरख्वास्त की थी और तमाम जो सियासी पार्टियाँ इस वक्त हमारी बड़ी हैं उनसे भी मैंने कहा था, आपसे भी मेरी बात हुई थी कि आप इस वक्त जो है रिकन्सिलिएशन की बात करें, आप इस वक्त सबको साथ लेके चलने की बात करें, अकाउंट सेटल करने की बात ना करें, चूँकि आवाम का रवैया जो है वो एक मुख्तलिफ शक्ल अख्तियार कर चुका है। और वैसे भी हमारे मुल्क को अब टकराव की नहीं बल्कि इत्तफाक की ज़रूरत है, इत्तेहाद की ज़रूरत है। तो लिहाजा इस वक्त की सिचुएशन में जो जो मुंतखब हो के आए हैं इंडिपेंडेंट उम्मीदवार, उनके बारे में ये सोचना कि उनके ज़मीर या उनके इंतखाब को आप इलेक्ट होने से पहले जिन इंसानों को दबा नहीं सके, जिनको थानेदारों के ज़रिए पिटवा पिटवा के उनके घरों को तोड़ तोड़ के भी आप उनको उनके जो अवाम के साथ खड़े होने से मजबूर नहीं कर सके, हटा नहीं सके, तो आपका ख्याल है कि वो इलेक्ट होने के बाद क्या किसी ऐसे अंधेरे के साथ जाना पसंद करेंगे जिस अंधेरे का अपना मुस्तकबिल ख़त्म हो चुका हो? मतलब एक एक मतलब ज़िंदा पूरी की पूरी जो इलेक्टेड लॉट है, है वो क्या एक ज़िंदा इलेक्ट होने वाले लोग किसी मुर्दा खाने में जाना पसंद करेंगे?
बड़ी बात, बड़ी बात है।
क्या भी आपने देखा है कि कोई ज़िंदा इंसान जाके अपने घर के बजाय जो है किसी मुर्दा खाने में जाकर रिहाइश इख्तियार कर ले?
अच्छा सर, यहाँ दो बातें, दो मुर्दा खाने हो गए, मैं दो बातें यहाँ पे आपके साथ <laughs> जाएगा।
तो ये तो मुर्दा खाने है सियासत के, कौन उन मुर्दा खानों में जाए?
दो बातें हैं, एक तो आपने कह दिया है कि ये नहीं है, लेकिन यहाँ पर यह भी है सर कि हमने देखा कि जिसने भी पीटीआई को छोड़ा, एक एक एक, एक तास चीज़ें जो हैं वो हम उसको सामने ला रहे हैं, मतलब हमें किसी जमात से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन हम उस पॉइंट को ला रहे हैं जो इस वक्त हो रहा है जोड़ तोड़ का। जैसे आपने बताया कि ये जो है वो अंधेरे में जाकर अपना मुस्तकबिल तबाह करेंगे, तो एक अवामी रद्द-अमल भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो इस वक्त अवाम इस तरह का निकल रही है कि वो जिन्होंने जिनको वोट उन्होंने दिया है, अगर वो किसी दूसरी जमात में पैसों पैसे लेके चले जाते हैं तो उनका मुस्तकबिल क्या होगा, वो आपने बताया है। लेकिन हमने मुस्तकबिल देखा भी है, पाकिस्तान इस्तेहकाम पार्टी और तहरीक पाकिस्तान आपके पार्लियामेंटेरियन का, जिन्होंने अवाम के जो उनका वोट पड़ा था उनको छोड़कर एक नई जमात बनाई और उन लोगों ने जो Election लड़ा उसमें तो बुरी तरह नाकाम हुए हैं वो।
देखिए डॉक्टर साहब, ना सिर्फ नाकाम हुए हैं बल्कि वो बदनाम भी हुए हैं और लोगों ने नापसंद किया है। अब लोधरा में मैंने अभी रात पूछा तो एक कैंडिडेट था जो बेचारे, जिस बेचारे को बिठा दिया गया उसको उसने ऐलान कर दिया और 24 घंटे पहले जिस कैंडिडेट को ऐलान किया गया, एक चलते फिरते बेचारे मोटरसाइकिल पे फिरते हुए कैंडिडेट, उसने पचास साठ हज़ार वोट ले लिए। मतलब कैसे उसने अपने आप को प्रोपेगेट किया, ये एक डिफ़िकल्ट बात है। और दूसरी <laughs> बात जो है, एक ज़रा लाइटर साइड पे मैं आपको कहूँगा कि जितने भी उम्मीदवार हैं या जितने लोग इलेक्ट हुए हैं, उन्होंने रात शाम को अपने घर तो जाना है ना, और उनकी तो बेगमें नहीं उनको छोड़ेंगी घरों में, उनके बच्चे नहीं छोड़ेंगे उनको घरों में।
<laughs> बड़ी बात कह दी सर।
आप बेचारे किसी मजलूम पे दबाव डालने से पहले, ठीक है, हाँ, देखिए ना, किसी पे दबाव डालने से पहले उसके घरेलू हालात का तो जायज़ा ले लेना। मतलब मैं अब इस घर में रहता हूँ तो मैं अपनी बेगम से और अपने बच्चों से तो नहीं टकरा सकता, मैं बाहर किसी से भी टकरा जाऊँ, लेकिन मेरी मजबूरी को तो समझे ना। तो इसलिए आप जो demand, you are asking too much, कि आप किसी को कह रहे हैं कि ऐसी सिचुएशन में जब एक तरफ तो अवाम करो,
और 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 जिस और जिस और जिस और जिस जिन सियासी जमातों का मुस्तकबिल आप बता रहे हैं कि वो ख़त्म हो चुका है, वहाँ अगर ये जाते हैं जो कि नए नए लोग हैं जिनका सियासी मुस्तकबिल बनता है, तो वो उनके लिए तो बड़ा मुश्किल है।
हाँ हाँ
और दूसरा आपने बेगमात और बच्चों का भी बता दिया, मोहल्ले वालों का भी आ जाएगा।
हाँ,
अच्छा सर ये बताइए कि आने वाली <laughs> हाँ हाँ वो
हम मतलब ये वो वो इसके इसके लिए इसके लिए डॉक्टर साहब पंजाबी का एक मुहावरा है कि करों कर गवाया बारों पड़वा खाया, कि मतलब यह है कि घर में तो रुसवा हुए हुए गली में भी जलील हुए।
रसवा अच्छा मुश्किल है लगता है, अगर उनको अकल आ गई, समझदार है।
तो मतलब गली में जलील होके घर में आके जलील होने का तो कोई
अच्छा सर ये बताएं कि किस किस्म की हुकूमत आप बनते हुए देख रहे हैं और इस हुकूमत का मुस्तकबिल क्या है सर? कुछ लोग कहते हैं कि ये दूसरे साल की सूरज नहीं देख सकता, कोई कहता है तीसरे साल का नहीं देख सकता।
डॉक्टर साहब मेरा तो इसके बारे में ये ख्याल है कि ये जो हुकूमत अब बनने जा रही है ज़ाहिरी तौर पे, ये पी डी एम टू ही होगा। इसके बारे में बहुत बात भी हो चुकी है, हर कोई ये कह रहा है, और मैं इसमें नहीं देखता कि ये हुकूमत पीपल्स पार्टी और पी एम एल एन और हम नवा जितने भी थे पिछली दफ़ा उनके बग़ैर ये हुकूमत बन सकेगी। ये हुकूमत बनेगी तो उन्हीं के सर पे बनेगी और कमो बेश वैसी ही बनेगी जैसे पहले थी। और इसमें जो दूसरी चीज़ नज़र आ रही है वो ये नज़र आ रही है कि ये हुकूमत जो है ऑब्वियसली ये अवाम की उतनी नुमाइंदा हुकूमत तो नहीं होगी, लेकिन पार्लियामेंट में डेफिनेटली इनकी एक जैसी भी होगी, ये अपनी एक अक्सरियत साबित करेंगे तभी बनेगी हुकूमत। तो इसमें अगर ये हुकूमत बननी है तो इसकी एक तकाज़ा तो ज़रूर होगा। अब इस हुकूमत के रेफरेंस से अब मैं कुछ रैशनल बातें करना चाहूँगा। एक तो अगर ऐसी कोई भी हुकूमत बनती है, जो भी हुकूमत बना रहे होंगे, उनसे मेरी दरख्वास्त होगी कि कम अज़ कम वो इस दफ़ा जो है सौ और डेढ़ सौ वज़ीर ना बनाएं, जितनी मर्ज़ी जो है वो भानमती का कुनबा इकट्ठा कर लें, हाँ, जितने मर्ज़ी पपेट्स को इकट्ठा कर लें, दैट ये जो हुकूमत बनेगी ना, this will be a puppet government, ठीक है ना जी।
यस
तो ये जो है ये सतरंगी अचार जो तैयार होगा, इसके लिए ज़रूरी है कि ये कम अज़ कम इतना कौम पे रहम करें कि ये सौ डेढ़ सौ वज़ीर इकट्ठे ना करें, तीस पैंतीस वज़ीर ही बनाएं, ताकि ये अपना कुछ ना कुछ तो दे सकें कौम को, क्योंकि इस वक्त हमारी मईशत को बहुत बड़े चैलेंजेस।
सर, मैं मैं मुझे टाइम नहीं है।
दूसरी बात, ख़्वाह मियाँ साहब बनाएं या कोई और एक्स वाई जी।
मैं हाँ मैंने जो हाँ मैंने ये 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 तो हो गई, चलें वो पीडीएम बनाती है, हम इस तरफ देख लेते हैं। आज़ाद तो अगर पीटीआई बनाती है तो क्लेम करती है कि एक सौ इकहत्तर है, तो उनका तो वाज़ेह वो होगा। पीडीएम पे आ जाते हैं सर, और मैंने कहा कि आप समझते हैं कि ये जो जिस तरह की बन रही है बहुत सारी, और माजी में हमने सोलह महीने भी देखा है जिस तरह आपस में लड़ते रहेंगे। एक तो ये बताएं सर कि इनका मुस्तकबिल क्या है, यानी कितने दिन चलेगी ऐसी हुकूमत। दूसरा बिल्कुल आखिरी सवाल है कि इसमें कॉम्प्रोमाइज़ कौन करेगा, क्योंकि पीपल पीपल्स पार्टी की तरफ से वज़ीर आज़म डिक्लेयर हैं बिलावल, और नवाज शरीफ साहब तो लंदन से चले हैं वज़ीर आज़म बनने के लिए, तो कौन कॉम्प्रोमाइज़ करेगा?
देखें डॉक्टर साहब,
दो दोनों में से कौन वज़ीर आज़म की सीट पे बैठेगा सर? बस ये दो तीन मिनट है सर आपके पास।
डॉक्टर साहब जी, इसमें जो भी हुकूमत बनाएगा, एक मैं उन्हें बता दूं कि अब मुल्क की रिक्वायरमेंट ये है कि वो एस I F C के एजेंडे के मुताबिक उन्हें काम करना पड़ेगा, उनको छोटी कैबिनेट बनानी पड़ेगी और उन्हें डेफिनेट, हाँ हाँ मैं आ रहा हूँ।
नहीं सर, मैं ये सब नहीं पूछ रहा, मैं ये मैं ये नहीं पूछ रहा सर, मैं मैं ये मैं ये नहीं पूछ रहा, मैं मोहम्मद अली दुर्रानी साहब किस तरह करेंगे, नहीं, ये कितने दिन चलेगी इसको बता दें। और दूसरा जो मैंने कहा कॉम्प्रोमाइज़ कौन करेगा सर, दोनों भारी वज़ीर आज़म हैं। बिल्कुल टाइम नहीं है सर मेरे पास, एक डेढ़ मिनट है।
देखिए सर, उसमें तो बड़ी ऑब्वियस सी बात है, वज़ीर वज़ीर आज़म जी, वज़ीर आज़म तो उसी पार्टी का बनेगा जिसके ज़्यादा सीटें होंगी। अगर पी एम एल एन की ज़्यादा सीटें होंगी तो पी एम एल एन का ही वज़ीर आज़म बनेगा और दूसरे स्लॉट जो है दूसरे सदर बनने की कोशिश करेगी दूसरे नंबर की जो पार्टी है। इसके अंदर कोई गुंजाइश नहीं है और ये चलेगी, ये सोलह महीने तो चली जाएगी जितनी पिछली चली।
बहुत शुक्रिया। किसी वक्त बड़ी तफसील से ज़रा हालात चेंज होते हैं। मोहम्मद अली दुर्रानी साहब थे जिससे मैं हमने बात की थी। वक्त ख़त्म हुआ चाहता है नाज़रीन, डॉक्टर दानिश को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।